किसी ने शक्ति कहा है, अगर आप लगातार कड़ी मेहनत करते हैं तो यही मेहनत आपको सफलता की तरफ ले जाती है, जो कि आपको महान बनाती है। आदरणीय दोस्तों नमस्कार, मैं मनु। आज मैं बात कर रहा हूं ऐसे लेखक के बारे में जो चाय बेचते हैं, किंतु लेखन की दुनिया में वे एक मिसाल बन चुके हैं। उन्होंने गुजर बसर के लिए क्या-क्या नहीं किया। कंस्ट्रक्शन साइटों पर मजदूर का काम किया, होटलों में बर्तन मांजे, तो वहीं वे दिन में मजदूरी करते थे और रात में लिखते थे। उनके पास नई किताबें खरीदने के लिए पैसे नहीं थे, इसलिए वे अक्सर दरियागंज में रविवार को लगने वाली पुरानी पुस्तकों के बाजार में जाया करते थे ताकि कम कीमतों पर महान लेखकों को पढ़ सकें। महाराष्ट्र के अमरावती जिले से दिल्ली तक का सफर उनके लिए इतना आसान नहीं था। 1975 में उनके जेब में सिर्फ 40 रुपये थे, जो कि उन्होंने अपने पिता से उधार लिए थे ताकि वह दिल्ली जा सके। उस वक्त वे सिर्फ 23 साल के थे। 5 साल बाद उन्होंने विष्णु दिगंबर मार्ग पर चाय बेचना शुरू कर दिया, जहां उस इलाके के लोगों के बीच वह लोकप्रिय हो गए। लेकिन जब वह अपना पहला उपन्यास लेकर एक प्रकाशक के पास गए तो उन्हें यह कहकर बाहर निकाल दिया गया कि एक चाय वाला क्या लिखेगा। इस एक बात ने उन्हें लिखने के लिए और अपना सपना पूरा करने के लिए इतना प्रेरित किया कि उन्होंने पीछे मुड़कर कभी नहीं देखा। साल 2003 में उनकी किताब रामदास ने इंद्रप्रस्थ साहित्य भारती अवार्ड जीता और पूर्व राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल के द्वारा उन्हें राष्ट्रपति भवन आने का न्योता भी दिया गया। इसके बाद उन्होंने दर्जनों किताबें लिख दिए। वे आज भी साइकिल से आना जाना पसंद करते हैं, क्योंकि उनका मानना है कि साइकिल से आने जाने से वो ज्यादा पैसों की बचत कर सकते हैं, जिससे वे और किताबें लिख सकते हैं। वे दोपहर 2 बजे से रात 9 बजे तक चाय बेचते हैं और रात 1 बजे तक लिखते हैं। 42 साल की उम्र में उन्होंने बीए की डिग्री हासिल की। सालों पहले जब वे दिल्ली के आईटीओ में चाय बेचा करते थे तो इस छोटे से चाय के स्टॉल में लोग चाय पीने के साथ इसलिए आना पसंद करते थे क्योंकि ये चाय वाला किसी मुद्दे पर चर्चा के साथ लेखन की दुनिया के बारे में भी बात किया करते थे। उस वक्त चाय बेचने वाले इस इंसान को देखकर किसी ने भी यह नहीं सोचा होगा कि ये व्यक्ति एक दिन लेखन की दुनिया में जाना पहचाना नाम बन जाएगा। आज उन्हें कई प्रोग्रामों में आमंत्रित किया जाता है तो उनके विचार जाने जाते हैं। उनके मोटिवेशनल स्पीच से लोग मोटिवेट होते हैं। हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं श्रीमान लक्ष्मण राव के बारे में। उनके साहस को हम सलाम करते हैं, प्रणाम करते हैं और आशा करते हैं कि साहित्यिक दुनिया में वे और आगे बढ़े। प्रेम से आभार।